Hello and welcome to Nedrick Entertainment. Bollywood की दुनिया में रिश्ते बनना और बिगड़ना कोई बड़ी बात नहीं है। आए दिन किसी न किसी सितारे के लिंकअप और ब्रेकअप की खबरें सामने आती रहती हैं। इनमें से कुछ कपल्स तो ऐसे हैं जिन्हें देखकर लगता है कि वो एक दूसरे के लिए ही बने हैं, लेकिन फिर सालों साथ रहने के बाद उनके अलग होने की शॉकिंग खबर सामने आ जाती है। कई बड़े Bollywood सेलेब्स अपने पार्टनर के सालों साथ रहने के बाद अलग हो जाते हैं और इसके लिए उन्हें मोटी रकम भी चुकानी पड़ती है। Bollywood की हाई प्रोफाइल शादियों की तो अक्सर ही बात होती रहती है, लेकिन आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Bollywood के कुछ हाई प्रोफाइल तलाक के बारे में, जिसके लिए करोड़ों रुपए सितारों को देने पड़े हैं। लिस्ट में सबसे पहला नाम है ऋतिक रोशन और सुजैन का। ऋतिक और सुजैन 14 साल एक साथ रहने के बाद अलग हो गए थे। 2013 में ऋतिक सुजैन ने तलाक ले लिया था। बताया जाता है कि ऋतिक को ये तलाक काफ़ी महंगा पड़ा था। इसके लिए ऋतिक को काफ़ी मोटी रकम देनी पड़ी। रिपोर्ट्स की माने तो तलाक के लिए सुजैन खान ने एलिमनी के तौर पर 400 करोड़ रुपए मांगे थे। हालांकि बाद में ये भी खबर सामने आने लगी कि ऋतिक रोशन ने 380 करोड़ दिए थे। दोनों की तरफ से इसको लेकर कुछ कंफर्म नहीं किया गया है। आमिर खान अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चाओं में बने रहते हैं। बीते दिनों ही Bollywood के मिस्टर परफेक्शनिस्ट ने अपनी दूसरी वाइफ किरण राव से अलग होने का फैसला लिया। इससे पहले आमिर रीना दत्ता से भी तलाक ले चुके हैं। 2002 में आमिर और रीना का तलाक हुआ था। रीना के साथ आमिर को ये तलाक काफ़ी भारी पड़ा था। रिपोर्ट्स की माने तो आमिर ने एलिमनी के तौर पर 50 करोड़ रुपए दिए थे। दिल्ली के बड़े बिजनेसमैन संजय कपूर के साथ करिश्मा कपूर ने 2003 में शादी की थी। शादी के कुछ सालों के बाद ही दोनों के रिश्ते में खटास आने लगी। फिर 2016 में संजय और करिश्मा की राहें हमेशा के लिए अलग हो गईं। करिश्मा ने तो संजय पर डोमेस्टिक वायलेंस तक के आरोप लगाए थे। संजय के साथ तलाक लेने के लिए करिश्मा को 7 करोड़ रुपए और इसके साथ ही मुंबई में एक आलीशान बंगला भी एलिमनी के तौर पर मिला था। छोटे नवाब सैफ अली खान की अमृता के साथ उनकी शादी भी काफ़ी शॉकिंग थी। सैफ को अपने से 12 साल बड़ी अमृता से प्यार हो गया और दोनों ने सीक्रेट वेडिंग भी कर ली। लेकिन 13 साल साथ रहने के बाद जब सैफ अमृता के तलाक की खबर आई तो भी फैंस को बड़ा झटका लगा। एक इंटरव्यू में सैफ खुद बता चुके हैं कि तलाक के लिए उनको अमृता को 5 करोड़ रुपए और 18 साल तक उनके बच्चों का खर्च उठाने के लिए पैसे देने पड़े। तब सैफ ने 2.5 करोड़ रुपए दिए थे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि मैं शाहरुख खान नहीं हूँ, मेरे पास उतना पैसा नहीं है, मैंने उससे वादा किया है कि मैं बाकी पैसे दे दूंगा।
फरहान अख्तर की भी शादी टिक नहीं पाई। 16 साल साथ रहने के बाद फरहान ने अधुना के साथ अलग होने का फैसला कर लिया। तलाक के बाद अधुना ने मुंबई का बंगला अपने पास रखने की मांग की। साथ में फरहान अपनी बेटी की देखभाल के लिए हर महीने मोटी रकम दे रहे हैं। रिया पल्ले संजय दत्त की दूसरी पत्नी है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिया और संजय का तलाक हुआ। तब उस समय के हिसाब से उनका तलाक काफ़ी महंगा था। संजय दत्त ने रिया को 8 करोड़ रुपए और एक महंगी गाड़ी दी थी। यही नहीं, संजय दत्त ने रिया का खर्च तब तक उठाया जब तक वो लिएंडर पेस के बच्ची की मां नहीं बन गई। अरबाज और मलाइका का तलाक भी काफ़ी सुर्खियां बटोर चुका है। हालांकि तलाक की एलिमनी का भी कोई ऑफिशियल खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की बात करें तो मलाइका ने मुआवजे के तौर पर 15 करोड़ रुपए की मांग की थी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहें Nedrick Entertainment.